आज भाजपार अपना घोशना पत्र जारी कर गया है उसी मुद्दे पर और उसी विशेर पर चर्चा करने के लिए आज हमारे बीच मौजूद है विधाल सबाश शेथ के शेथ कमांग तीन किंधायद आकाश हज़े रहे हैं तो आपको बहुत बहुत साले हैं जैसा कि आज भाजपार अपना घोशना पत्र चारी के लिए इसको लिए क्या गया है तेके बहुत ही अच्छा भोशना पत्र है सेफ्टी, सेक्टिरी इसे लेकर पाइनाशल स्ट्रेंग हमारे देश की बड़े उन सब को ध्यान में रखे हुए बनाया आप देखें कंग्रेस का जो गोशना पत्रता उसमें सबसे पहले बहार हमारी सेफ्टी, सेक्टिरी बेटी सेना को जो स्पेशल पावर्स दिये जाते हैं उसके कटवटी की बात उने ने करी के रख द्रोह का जो उपद्मा चलता है देश जोई ओपर उसे राटाने की बात थी तो शुरुबात ही उनके रोशना पत्रों में राष्ट द्रोह से उती है और हमारे में हमारी सेफ्टी, सेक्टि, सेक्टि को जान में रखते हुए सेना को मजबूर करना, पुलीस को और अध्यादूनिक बनाना उसे हुए उसके बात पिर किसानों को बहुत सारी रिदाएं हैं जैसे किसान क्रेजिक काट कर ब्याज मुप्त रेने की बात पही है तो ग्रामी चेत्र में रोजडार बढ़ाने के लिए पशु पालन में बड़ा निवेश होने जारा है, मचली पालन में दूब्ध जो इंडस्ट्री है उसके लिए बहर अच्छा काम उन्राल है तो ग्रामी चेत्र में रोजगार करानी की बात किये, साथी साथ, स्किल डेवलप्मेंट, मेक इन इंडिया और शेहरों का जो रिकास है, उसके फोकस करके शेहरी चेत्र में भी रोजगार को बरावा देने का प्रहाई सका है. देना एक प्रहाई के लिए कि वमारी यह सबसे बड़ा लिटा है को भी आपार को लेकर जोजगार को जेहरी किया मीतिया बनाएगा इसके खाई पर गोश्ना बते हैं? वेकर किसानों के जो मैंने आपको बपाई हैं, उनकी आयए प्रियर दुम्ई हो इसका क्यास सट्कार करेगी और तमाम जो इजे मैंने जी बपाई के काम पर गप्रिय हैं सट्कार है और रोज़दार के लिए भी मेकें इंडिया इसके लिए इंडिया इसके लाइन पीक उष्छन विकास दो और फिर शेहरों का जो डेवलाप्मेंट उसके बार जो इंफरस्टर्चर डेवलाप्मेंट हमारा हुगा है सड़, बिजनी, पानी, आज धरगर बिजनी पहुंचाई जारी है, सरकें 40 km प्रती दिन विरक्तार से रंगई है, बानी के, तो इससे भी रोजदार मिलता है, जब कपनी जातर की ताम कपनी है, उनका सच्छा करना है, तो रोजदार लोगों को मिलता है, वास्त के छेत्र में जैसे आईरिश्मान योजणा है, हमारा स्वच्छ बारत है, खेलों, तो स्वास्त के छेत्र में भी बहुत अच्छा काम कपनी है, बिपकुल मिला के ओवर और डेवलप्मेंट, गरीब से लेकर के, पिसान तक और पिसान से लेकर के, अग्यमी तक, हर वर्ण का डेवलपन, जो मुद्रा योजणा के माद्यों से लोन की बात पहुए है, वह भी वापे के बहुत कर्चा है, बहुत ही सराम्य है, कमिवाई योजणा पहुए है, और जो जो बज, पेंशन, मजदूरों को पेंशन, और अनॉर्गनाइस सेक्टर के जो अच्छा है, उनको पेंशन की ब जो बहुत है, बहुत ही अच्छा पज़ा पनी शना चाहूंगा, घोशना पत में जारी की गए, जैसा के आपने देखा के आज भाजपा ने अपना घोशना पत्व जारी कर दिया है, उसी विशे पर चर्चा करने के लिए हमारे पीछ आज मौजू थे, नगर अज़िक आज हम उसी विशे पर आज उसे चर्चा करेंगी कि भाजपा ने जो घोशना पत्व में जारी किया है, उसको लेकर क्या क्या नीतिया बनाई देए है, सिर्फ जैसा कि भाजपा ने अपना घोशना पत्व जारी किया है, उसमें ब्यापारियों को लेकर, रोजगारों को ल ले जाना तो देश के 2022 में जब आजयादी के 54 साल होंगे उसको लक्ष रखके इसकतर विजूत आज़ी है और समाज के हर वर्विश देश के हर शेत्र उसने कुछ उपधिया दिये पांच साल जो मोजी जी के पितले समय गुजरे उसमें जिन कामों को शुरूत दिया उनके रिजल्ट लोगों को इसमें दिखाई देए और आने वाला पांच साल ये देश इसके लिए माई इसकों के रूप में वहांकी जिन्ता पाटी लोगों को गताई है किसानों के लिए योटों के लिए बेदुद्दारों के लिए महिलाओं के लिए व्यापारियों के लिए श्रमिक होते लिए दलिक होते लिए अनुप चिद्जाक्ति के लिए आदिवासी होते लिए कोई वर्व एसा रहनी है जिसके उस्थान की बात ने की गई हो हिंदुस्तान के इंफरेक्स्ट्रक्शर को व्यवस्थित करने के लिए सलक वैज अवभाइयुगा इसको विवस्टित करके इसकी सुलीधा बढ़ाने का काम किया locomotives हृति को बढ़ाने का काम किया है घ्रशी के आयात को कंद बम करके निजरेत पर ज्यादा काम हो। कि उद्म से बियोच्ट बढ़ा हिए मतलब उसको पढ़नेसे उसको लक्षित करते हुए यह संकल्प पत्र जाली किया है सर हमारे वज़िपरिश में तीन मुद्धे सबसे बड़े हुए एक प्यापार का एक किसान का और रोजकार का उसको लेकर क्या दोजार में इसमें क्या नहीं की किया आप डाबु करने हैं देखे किसानों के लिए जो एक 6,000 सम्मान राशी देने का दो एक्टर जुमीन का प्रतिवन इसे समाप्त कर दिया है हर किसान को सम्मान राशी उसको मिलेगी हर वार्ट एक लाग उटी का किसान क्रेजिट कार्ड की योजना उंत पोदी जी ने बताई बाती जनता पार्टि कि पांट साल तक एक लाग उठी जिना ब्याद कि किसान को किसान के लिकाट में हसल भीमा योजना स्वेचिक कर दिये लेकिन उसका लाभ पूरा उसको मौवजा मिले यह उत्में उन्हें जोगा है ये वी खेती को बड़ावा देना ये एक उच्छु पाइं किया है फिर के लिक्त से हुन दूर है कि वंद्शेट्र को बढ़ाने का ताम किया है कि शीशाई का रखबा बढ़ाने की रोजना बनाई है और बान जो 40-45 बरसों के लंबिक थे उनको पूरा करना नहीं बान बनाने की रोज़गार के लिए पचास लाग रूपे तका रिंड बिना गै को दिया जाएगा मेरेकिन इंडिया में जो कोशल विटास उन्हें और आगे बढ़ा के अपने हाथ के कोशल को वो मुद्रा यूजना के तहित लोल लेकि 5 लाग वो अपने लंदे को करे और रोजगार देने के बज़ाए एक नोक्री देने के बज़ाए स्में रोजगार क व्यापारियों के लिए बहुत बड़ा एक काम किया है व्यापारियों के लिए कॹे आफ बॉर्ड का गठल किया से रोजगार को लेकर क्या में करें क्या आप स्वेम रोजगार उतलब्द करो उपारजन करो चाल लोगों को मौपी दो पचास लाग हमते तक का बिना ब्याइच का और बिना गयारेंटी का रिंड कि एक सर्कार का बड़ा बारी कदर मुद्रा उतना से बड़ा के कदर में कि पचास लाग तका नव जोग को लोन दे रही करता है जिसमें गयारेंटी नहीं मांगे तो यह अपने आपने बड़ी चीज़ है व्यापारियों के लिए जो सबसे बड़ा काम कुली बार इस देश म उसे दच लाग रुपे का दुर्गचन भीमत जो जीएट देता है व्यापारियों चोटा मजला व्यापारियों उस और ये ती दिता हुआ चोटा व्यापारी है उसे जिनकी वर्पेशन गोवर्मेंट अफ इंडिया देगी ये बड़ा काम दूए आपकर लियान बोर्ड का गठर होना और उसमें ये दो निर्नाय सट्गार में जो गोशित की है ये अपना आत्मा है माई लिफ्टों जैसे हो लख साफ ने कहा कि कोई साही वर्प पीछे मही देगा सभी बड़ों कुछ ने कुछ पाइदा भी देगा चाहे व्यापार हो रोजगार हो महीला हों से जुड़ा हो या न्याय हो जैसे कि आप सभी को पता है कि आज भाजपन है अपना घूशना पत्र जारी कर गिया है उस संप्र ०ृष् felt यारी करा गया है इसके सब्द शब्द से सोर्य परिलख्षित हो रहा ही यह भारत के सवाभिमान का भारत के गो चाहर का और भारतके पड़ाक्रम का वैशपिक और विरात सवरुश्ड कर गया है ब्हारति जलता पार्टी के प्रधान मंत्री नरेंद्र नूढगी जी की उपस्तितीमें जाए कि भारती जनता पार्टी ने अपनी प्रतीबदता दौर आए कि भारती जनता पार्टी धारा 300 को समास्ट करने के लिए प्रतीबदे हैं हमने कहा है कि राम जन्म भूमी पर मंदिर का निर्माश होना चाहिए, ये भारती जनता पार्टी की प्रतिबतता में शामिल है, हमने कहा है कि जो सीमा से गुस्पेट होती है, इस गुस्पेट के विरुद्ध सुरक्षावलों को और भी ज़्यादा प्रिहेंड दिया और जो गुस्पेटी हैं उनके साल बहुत ही ज़्यादा निर्मक बहार किया जाएगा, भारती जनता पार्टी ने संकल्पर पत्र के अंदर दोराया है कि नागरिक बिल कोर्ट के बारे में हम लोग अपना इस पस्ट द्रस्टी कोर्ट इसमें प्रकट करा है, भारती जनता पर्टी ने ये विचार करा, प्रधान मंत्री जी को लगा, कि जो छोटे और मजोले दुकानदारे होते हैं, उनके पास तो कोई प्रविडेंट पर नहीं है, भविश निदी नहीं है, और एक समय ऐसा आता है कि व्यक्ति असक्त हो जाता है, काम करने के योक नहीं रहता है, तो प्रधान मंत्री जी ने अपने इस गोशना पत्र में, नरेंद्र मोदी जी की सरकार के संकल्बपत्र में कहा गया है, कि साइट वर्ष की आईू के बार छोटे जो दुकानदारे, उनको पैंचन दी जाएगी, जो छोटा किसाने, उसको पैंचन दी जाएगी, एको दो वो है राष्टी व्यापार आयोग का चाहिली बार किसी सरकार ने विचार करा कि व्यापारियों का प्रतिनिति तो संविधानिक शक्ति के साथ होना चाहिए तो राश्टी व्यापार आयोग का गठन किया जा रहा है, इस राश्टी व्यापार आयोग में जो व्यापार जगत के घटके चाहिए कपड़ा बाजार हो, बरतन बाजार हो, और भी अनानी जो व्यापार इक्षेतर होते हैं, दलाने हैं, तिलाने, सब के व्यापारियों का प्रतिमी दित को करके एक राश्टी व्यापार आयोग बनाया जाएगा और छूकि इस व्यापार आयोग को सब्यदानिक शक्तियां प्राप्थ होगी यह आयोग है तो मजिस्टियन पावर अप्राप्थ होंगे तो मुझे लग रहा है कि व्यापार जगत की उन्नती और पावेशी घोशना पत्रे जिसमें महिलाओं का, युवाओं का, छात्रों का और वेरूजगारों का, किसानों का, मजदूरों का, व्यापारियों का, उध्योग जगत का, अर्थ जगत का समान रूप से दिहान रखा गया है. सामरिक शेत्र हो, आंत्रिक सुरक्षा की बात हो, ब्राम्य सुरक्षा की बात हो, और ये संकल्प पत्र जो है, समगर लूप से सभी पर द्रश्टी पार करता है. सर, एक काफी फूक्ष्टन ये चाहूंगे कि अब ये मारा हुद्रश्ट है, किसानों को लेकर बेरुजगारों को लेकर, उसके लिए आपको क्या दोना है, व्यापारी, बेरुजगारों के लिए कौन से नई नीती जो भाज़पा ने अज़दारी की है? बारती जलता पाइटी के संकल्प पत्र में, प्रधान मेंत्री जी ने संकल्प अभिवयत करा है, किसानों की आएक को दुगना करा जाएगा. भारती जलता पाइटी का मानना है के लालच से, लोग से और प्रलोभन से भोड तो प्राप्त किया जा सकते हैं, पर राष्ट की आत्म निर्भरता को प्राप्त नहीं किया जा सकता है. तो आत्म निर्भार किसान बने, आत्म निर्भार क्रशी हो और क्रशी लाबगा धन्दा बने इतरह सिकों से बहुत सारे व्यापक सुधार करे गई, खाद की सुलव उकनमदता की बात करे गई यहां तक रोजगार का प्रस्ट में पिछली बार भी अमने मुद्रा लोन के माध्यम से लगभग लगभग 13.5 करोट नौजवानों को रोजगार पदान किया था और इस बार भी सरकार ने बगए ग्यारंटी की जो योजना है लोन की पातलता थी उसको बढ़ाया है तो मुझे लग रहा है कि रोजगार प्रदान करने के दिशा में ये संकल्प पत्र सीधा और इसपष्ट दिशा निर्देश बताने वाला है